मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ कभी कभी तो मुझे इतना अफसोस होता है अख़वारों में ख़वर पड़ता हूँ बारवी कक्षा का रिजल्ट आया इतने बच्चों ने आत्मत्या कर ली क्यों फेल हो गए बच्चे थोड़ी फेल हुए है परीक्षा की पड़ती फेल हुई है हमारी बच्चे फेल नहीं हुए है बच्चों के बारे में तो सारी दुनिया कहती है कि वो तो कच्ची मिट्टी के घड़े के जैसे हैं जैसा आप शेप दोगे वैसे हो जाएंगे हमारे बच्चों को हमारे अध्यापक और परीक्षा वाले शेप नहीं दे पाए इसलिए परीक्षा पद्दती फेल हुई है बच्चे फेल नहीं हुए मुझे तो कई बार ये कहने के मन करता है कि बच्चों को फेल करने वाले अध्यापकों को फेल करना चाहिए क्योंकि उन्होंने पढ़ाया नहीं ठीक से समझाया नहीं बच्चों को ठीक से और इस सिख्षा पद्धिती में क्या भेडिया धसान है, सौमे से 90 नंबर लाओ, 99 नंबर लाओ, 98 नंबर लाओ तो आप बहुत होशे आ रहे हैं, 33 नंबर लाओ, 30 नंबर लाओ तो आप बिलकुल बेकार हैं, न्यूटन को तो जिंदगी में कभी भी 30 से जादा नंबर आए नहीं, बेकार हैं न्यूटन, वो तो सारी दुनिया में पूजा जाता है, हमेशा ही फेल हुआ, पास ही नहीं हुआ कभी न्यूटन, स्कूल वालों ने निकाल दिया उसको कि हर बार फेल हो जाता है, ये पढ़ने लायक नहीं है, जब स्कूल ने निकाल दिया उसको, तब उसका दिमाग खुल गया और उसने गिरते हुए सेव को देख लिया और उसने गुरुत्वा करशन का सिध्धान्त दे दिया जो आदमी स्कूल में फेल हो गया था अब सारी दुनिया उस पर पिएचडी करती है और उसके गुणगान करती है माने फेल और पास होने से किसी व् करती है